तो नमस्कार दोस्तों, Mr Tony tech YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप Groww app में किस तरह से ऑटो पे को बंद करोगे। ऑटो पे होता क्या है, अगर आप mutual fund स्टार्ट करते हो तो उसमें ऑटो पे setup किया जाता है, जिससे आपका जो भी पेमेंट है ऑटोमेटिक आपका जो भी डेट सेट करते हो उस डेट पे ऑटोमेटिक पेमेंट हो जाता है और आपका जो भी SIP है, यहाँ पे mutual fund है, वो स्टार्ट रहता है। तो किस तरह से इसको क्लोज करना है, और मैं आपको बता दूं, अगर आपका ये ऑटो पे स्टार्ट है और अगर आपके बैंक में पैसा नहीं रहता है कभी-कभी और आपका इंस्टॉलमेंट डेट आ जाता है तो आपका जो भी बैंक है आपके अकाउंट से चार्ज कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो, एक बार मेरे साथ ऐसा ही हुआ, मेरे बैंक में कम से कम पैसे थे और मेरा इंस्टॉलमेंट डेट आ गया था और इस तरह से मुझे यहाँ पे उनसठ रुपये चार्ज करना पड़ गया। तो इससे आपको किस तरह से बचना है, तो इससे आपको ऑटो पे किस तरह से बंद करना है, तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पे देख सकते हो मेरा Groww mutual fund है। तो आपको सबसे पहले ऊपर में यहाँ पे प्रोफाइल वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बैंक डिटेल्स वाला ऑप्शन दिख जाता है, इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। जो भी आपका बैंक प्राइमरी है उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिख जाता है। यहाँ पे देख सकते हो ऑटो पे या OTP, तो यहाँ पे आपका ऑटो पे आईडी दिख जाता है, यहाँ पे स्टेटस अप्रूव्ड दिख जाता है और आप किस टाइम में क्रिएट किए थे वो डेट और यहाँ पे मंथ दिख जाता है। तो अब आपको किस तरह से क्लोज़ करना है और ये क्लोज़ क्यों नहीं हो रहा है तो ये भी देख लो। तो ये इसलिए क्लोज नहीं हो रहा है, अगर आपका कोई भी SIP start है, मतलब कि mutual fund अगर, अगर आपका स्टार्ट है या कोई भी आप इसमें लोन लिए हो, कुछ भी स्टार्ट है, तो आपको सबसे पहले उसको बंद करना होगा, उसको कंप्लीट करना होगा, फिर आपका ऑटो पे बंद होगा। तो किस तरह से करना है, अगर आपका कोई भी mutual fund है तो mutual fund को किस तरह से बंद करना है, तो सबसे पहले आपको mutual fund वाले सेक्शन पे आना है, यहाँ पे SIP वाले सेक्शन पे आना है और फिर आपको इस तरह का इंटरफेस दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आ जाता है यहाँ पे प्रीवियस इंस्टॉलमेंट। तो फर्स्ट तो हम कर दिए थे, सेकेंड मेरा जो भी डेट है 5 अगस्त 2024 ये शो हो रहा है। तो अगर आप चाहो तो इसको स्किप कर सकते हो, अगर आप इसको स्किप कर देते हो तो नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट आपका नहीं लगेगा। अगर आपके बैंक अकाउंट में पैसा नहीं भी रहेगा तो आपका कोई भी चार्ज नहीं लगने वाला है। तो यहाँ से आप स्किप कर सकते हो। और, और अगर आप ऑटोमेटिक सब दिन के लिए बंद करना चाहते हो ऑटो पे को, तो सबसे पहले आपको इसको क्लोज़ करना होगा, जो भी आपका mutual fund है। तो क्लोज़ किस तरह से किया जाता है, सबसे पहले तो मैं इसको क्लोज़ कर लेता हूँ, इसको बंद कर लेता हूँ, जो भी पैसा है इसमें इन्वेस्ट वो विड्रॉल कर लेता हूँ। तो मेरे डिस्क्रिप्शन में वीडियो है, वो वीडियो इजीली देख लेना है, बहुत इजीली तरीके से मैं उसमें बताया हूँ। तो सबसे पहले mutual fund में आपको यहाँ पे जो भी आपका SIP है सबसे पहले उसको कैंसिल कर देना है। अब कैंसिल किस तरह से करना है, डैशबोर्ड वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। मैं यहाँ पे अपना कैंसिल कर दिया हूँ। कैंसिल करने के बाद SIP वाले सेक्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे दिख जाएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस और यहाँ पे कैंसिल वाला ऑप्शन इस तरह से दिख जाएगा। इस पर क्लिक करना है और यहाँ से कैंसिल कर देना है आपको। कैंसिल करने के बाद अब आपको करना क्या होगा, ध्यान से देखो। अब आपको जाना है अपनी प्रोफाइल पे, तो Groww के प्रोफाइल पे चले जाना है।
तो अपने अकाउंट के प्रोफाइल पे जैसे आप क्लिक करते हो, इस पर जैसे आप क्लिक करते हो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिख जाता है। अब आपको यहाँ पे बैंक डिटेल्स वाला ऑप्शन दिख जाता है। यहाँ पे देख सकते हो बैंक डिटेल्स वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आप इजीली यहाँ से ऑटो पे को बंद कर सकते हो। अपना जो भी है ऑटो पे आपका पैसा अगर कट जा रहा है मंथली तो आप इजीली उसको बंद कर सकते हो। इस पर क्लिक करना है। तो बैंक वाले ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करते हो आप तो यहाँ पे देख सकते हो ऑटो पे विया ओटीपी और यहाँ पे आपका अप्रूव्ड आईडी दिख जाएगा। यहाँ पे कब आप क्रिएट कब किए थे सब कुछ दिख जाएगा। यहाँ पे आपको थ्री डॉट वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने आ जाता है इस तरह का इंटरफेस। डिलीट वाले सेक्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे येस ऑटो पे डिलीट कर सकते हो, येस वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। तो इस पर जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपका ऑटो पे डिलीट हो जाता है। फिर से आपको डिलीट वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। डिलीट वाले सेक्शन पे क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पे देख सकते हो तो यहाँ पे डिलीट वाले सेक्शन में हम जैसे ही क्लिक किए तो यहाँ पे मुझे बताया जा रहा है कि जो भी हम अपने कस्टमर से बात करें, कस्टमर से बात करके हम इजीली कैंसिल कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं मेरे सामने यहाँ पे कैंसिलेशन मैसेज भी आ चुका है। अब यहाँ पे देख सकते हो अकाउंट नंबर एंडिंग इतना है, loan has been initiate for cancelling. तो यहाँ पे कैंसिल के लिए रिक्वेस्ट लग चुका है आपका, यहाँ से इजीली कैंसिल हो जाता है। अगर आप कैंसिल नहीं कर पाते हो तो अब आपको करना क्या होगा, यहाँ पे Groww app में अगर आप यहाँ से कैंसिल नहीं होता है आपका, फिर से ऑटो पे रह जाता है तो आपको कस्टमर से सपोर्ट लेना है। यहाँ पे आपको फिर से प्रोफाइल वाले सेक्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे कस्टमर सपोर्ट वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करते हो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ, आ जाता है। अब आपको यहाँ पे कंटैक्ट अस वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करते हो आप यहाँ से mutual fund के बारे में, क्या चीज़ के बारे में करना चाहते हो, तो mutual fund के बारे में या जो भी आप करना चाहते हो वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो I have N S U या यहाँ पे सर्च क्यूरी ये भी वाला ऑप्शन आ जाता है, आपको यहाँ पे सर्च कर लेना और आप इजीली इससे कॉल पे बात कर सकते हो या आप गूगल पे फाइंड कर सकते हो Groww demat account customer support number, आप वहाँ से भी डायरेक्ट कॉल करके बात कर सकते हो। तो I hope आप समझ गए होंगे इस तरह से कैंसिल किया जाता है। आपको सबसे पहले कैंसिल करना होता है जो भी एसआईपी होता है, एसआईपी को कैंसिल करना होता है, रिडीम करना होता है। अगर आपका रिडीम हो जाता है फिर आपको एसआईपी कैंसिल करना होता है। अगर आपका कोई भी एसआईपी नहीं रहता है फिर आप इजीली ऑटो पे को बंद कर सकते हो। तो I hope आप समझ गए होंगे।